कि गुट बॉर्णिंग स्टुड़न्ट तो आजका हमारा टॉपिक नई रियक्शन हमने इससे पहले रोसेंड मन रियक्शन देखे थे यह सेकंड रियक्शन है कि जो हमको स्पेसिफिक होती है कि इसके लिए अल्डियाइट के लिए इस रियक्शन से आपको कीटोन नहीं बन सब्सक्राइब करने करते तो अपने मखने पहले कि अधर में पार्शील रिडख्शन करते तो अपने को अलपोल मिलता है मैं नहीं के लेक्शन बता था अगर यही इस रियाक्शन के अंदर में अगर पर चुछ अपको प्लाडियम बीगा देखा है पैलाडियम ही अगर होता बैरियम सल्पेट अगर नहीं होता तो बैरियम सल्पेट अगर यहां पर नहीं होता तो यहां पर कंप्लेट रिडक्शन हो जाता और वहां पर अलकॉल बनता लेकिन यहां पैलाडियम के साथ में बैरियम सल्पेट अगे इसके वज़े से क्या था प बनेगा तो इसमें पार्शियल रिडक्शन है तो इसके अंदर में होता क्या है तो सबसे पहले इस चीज को ध्यान में रखती विचलते तो यहां एक रियाक्शन है कि जिसके अंदर में नाइट्राइल की का रिडक्शन किया जाता है नाइट्राइल का पार्शियल रिडक्श साइनाइड होगा क्योंकि आपको पता है कि यहां पर अपने को यहां पर स्टैनस क्लोराइड लेना स्टैनस क्लोराइड और यहां तब जाकर कि उससे क्या बनेगा सबसे पहले इमाइन बनेगा आगे बता था कि इमाइन किस प्रकार से बनता है उस चीज़ का भी आपको फॉर्मेशन बता था कि किस प्रकार से रियाक्शन होने वाली और उसका फिर हाइड्रोलाइसिस नॉट हैड्रोलाइस और याज पॉजिटिव दिया कियोंकि मैं आपको अच्छे तरी के समझाने का ठ्यास कर रहा कि हाइड्रोलाइसिस और आयाइसीड हां एइड्रोलाइसिस में फ्रक्ति है तो एसीडैर्री गां सन को हम क्या बुलेंग एड्र क्म लोगों का प्लेह रियाक्श कि यहां पर अलके नाइट्राइल जो होगा उसकी रियाक्शन होगी किसके साथ में हाइड्रो स्टैनस क्लॉराइड और फिर से क्या मिलेगा अल्डियाइड का लिएक्शन बना कर के दिया सबसे पहले एलके नाइट्राइल है उसको आप इसको ख अलकाइल नाइट्राइल भी बह सकते हो इसके मलोग क्या मिलेगा तो अब इसका reduction करेगे तब जाकर करके उससे हमको इमाइन बनेगा इमाइन hydrochloride भी बूल सकते हैं उसको हम लोग फिर उसके बाद में उसका करेंगे तो इससे हमको क्या मिलेगा अल्डियाइड का फॉर्मेशन होगा देखते की चैमिकल रियक्शन से जनरल रियक्शन पढ़ने का प्रयाज करते तो यह आपको दिखाय दे रहा है कि आर सी ट्रिपल बॉन यन का मतलब क्या होता है अलकायल साइनाइड होता है जिसको आ मैं पार्शेल रिड़क्शन कर रहा हूँ और था रहा है कुछ नहीं हो रहा है ध्यान दो यहां पर यह जो हैड्रोजण आटम सोगे तो यह क्या हो जाएगा कि यहां का जो और यन के बीच में का पाई आपको पैता है सिंगल बाउन होता है तो सिग्मा बाउन होता है इसक पर क्या होगा कि प्रेंब के बीच में का बंड क्या हो जाएगा और तब झाकर एक ऐसा कंपॉंड एक निश करके उस चीज को क्या बुलेंगे इमाइन बुलेंगे और इसके मतलब क्या होता है इमाइन लेकिन इसके साथ में यसी अला गया है और इसलिए मैंने क्या बुला बिटा इसको इमाइन हाइड्रोक्लोराइड आप जब कई अगर ऑनलाइन लेक्चर्स किसी और के भी सर्च करोगे तो आपको सिर्फ इमाइन का फॉर्मेशन दिखाएगा आप आपको उसके साथ में हाइड्रोक्लोराइड का फॉर्मेशन बहुत कम दिखाए देगा तब जाकर के आपको इस सेकंड स्टेप के अंदर में अमोनिया बाहर निकलते हुए दिखाए देगा आप अगर कोई आउनलाइन लेक्टर किसी और के सर्च करोगे लेकिन नौ इन य सब्सक्राइड का आपके बुक्ते ऊपर में यहां पर यच्थ्री ओ पॉजिटिव दिया है यह स्ट्री ओ पॉजिट्यू का मतलब वही है वहाइड्रोनियम आयन मतलब अश्मिंद लैसी सही बना होता है तो वही है एक ही चीज तो मैंने यह तो और यह पॉजिटिव सेप यहां पर करेगे तो kच नहीं करना है सुनो मैं क्या बतर आप एक बार पर से इसको देखलो आपके पास में पहले हिमायन ताorthеть को तोड़ा साथ में यह गूप इन और Нच का गूप यह जो आपको करते हैं fique मैं छूम करको दीता रहा यहां पर यह जाएगा और यह जाएगा और यह बचा है यह पॉजिटिव यच पॉजिटिव और यह देखो पहले एक बार फिर से समख लो NH है ये HCL है H-Positive का acidic medium बताएगा ये NH और ये HCL तो ये क्या होता है बिटा NH3CL हो जाता है है ना NH3CL लेकिन बोलोगे सर अब ये NH3CL तो नहीं बनाया आपने NH4CL बनाया ये कैसे बनाया आप लिए तो इसके लेविल को सिंपल है कि आपके पास में यहां पर H2O है H-Positive या नहीं दर से है तो यहां का ये H-Positive करता तो यहां का ये H-Positive करता तो यह है ये H-Positive के साथ में आजाएगा तो NH और NH-C-L और OH-Positive ऐसे मिला करके NH4CL इस NH4CL कहां चला जाएगा ये Biproduct में चला जाएगा अब यहां बचा क्या ये R-Positive